आगे कोई भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या अगर कोई एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर नहीं भी कर रहे होंगे लेकिन भारत के हाल हकीकत के बारे में अच्छे से आपको जान पहचान करवाना है तो ये वीडियो आपको आखिर तक देखना जरूर है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम एक सोशल एक चेंजेस के बारे में बात करेंगे, जो सोशल चेंजेस से ज्यादा भी बोल सकते हैं पॉलिटिकल चेंजेस है, जो हाल ही में घटना घटी है, कहाँ पे घटी है वो भी बताएंगे, क्या घटी है वो भी बताएंगे और कैसे घटी है वो भी बताएंगे। तो बेसिकली ये वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि इसमें हम एक ऐसे पहलुओं के बारे में बात करेंगे जो भारत के संविधान से रिलेटेड है और उससे रिलेटेड एक बहुत बड़े चीज हो गया है भारत के जो हिस्ट्री है उसके अंदर, और वो क्या है, कैसे हुआ है, वो सारी चीजों के बारे में हम बात करेंगे। तो इस वीडियो को लाइक तो जरूर कर देना और आगे जाके भी ये याद रखना है आपको कि इस वीडियो से जो भी नोट्स आपको प्रोवाइड होने वाला है उसको तो आप याद कर ही लो, क्योंकि ये आपको एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं। तो बेसिकली आज की जो स्टोरी है वो है आर्टिकल 142 के बारे में। अच्छा इधर है 142 के बारे में। ये आर्टिकल 142 है क्या, खाने के लिए होता है या सर पे लगाने के लिए होता है, है ना? तो ये आर्टिकल क्या करता है उसके बारे में बात करेंगे। देखो पहले आपको बता देते हैं, भारत के जो पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन जो सिस्टम है इसके तीन ऑर्गेनाइजेशन है, ये तीन ऑर्गन्स है। तीन ऑर्गन का नाम क्या है? एक होता है एग्जीक्यूटिव, याद रहेगा ना। देखो एक होता है क्या, एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव के अंदर ये क्या होता है, जो एग्जीक्यूटिव होता है वो बेसिकली चीजों को एग्जीक्यूट करते हैं, ठीक है, मतलब जिसको कहते हैं कार्यपालिका, ठीक है। फिर होता है लेजिस्लेटिव, फिर होता है क्या, लेजिस्लेटिव। इनका क्या काम होता है, ये ना भारत के अंदर जो आ, विधान बनते हैं, इसको विधायक कहते हैं या न्याय, इसको लेजिस्लेशन कहते हैं या लॉ मेकर कहते हैं। तो बेसिकली ये काम किन लोगों के होते हैं, इन लोग, ये काम होता है नेता लोगों के, है ना, जो मिनिस्टर बैठे हैं, चाहे विधानसभा में बैठे हैं या पार्लियामेंट में बैठे हैं, ये उनका काम होता है लेजिस्लेशन बनाना, लेजिस्लेटिव्स होते हैं। और एक ऑर्गन होता है जिसका नाम है जुडिशियरी। जुडिशियरी, अब इस जुडिशियरी के साथ क्या जुड़ता है, अब जुडिशियरी के साथ अगर हम बात करें तो बेसिकली ये जुडिशियरी वो होता है जिससे आपको न्याय मिलता है, ठीक है, इसको कहते हैं न्यायपालिका, ठीक है, इसको कहते हैं न्यायपालिका। इसका पावर किसके हाथ में रखा है, एक तो supreme court के हाथ में है। देखो यार मुझे कलर ही समझ में नहीं आ रहा है, चलो ये देखो, ये शायद दिख जाएगा, हाँ दिख रहा है ये शायद। एक तो supreme court के हाथ में है और supreme court की जो हायरार्की होता है, जैसे हाई कोर्ट है, फिर आता है डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, इनके हाथ में होता है जुडिशियरी पावर।
तो बेसिकली भारत के अंदर मानो कि आप कुछ भी, ये जो जैसे आपको पता है जो फार्मर रूल्स चल रहा है या फार्मर्स के लिए जो प्रोटेस्ट चल रहा है, इससे पहले भी ये फार्मर प्रोटेस्ट चला था, याद है आपको? तो उस फार्मर प्रोटेस्ट के अंदर जो उनके मांगे थे वो फाइनली जाके सुनाई क्यों दिया गया? क्योंकि supreme court से ऑर्डर बनाया गया। तो अगर भारत की संस्था से हम बात करें तो basically the judiciary is the most powerful organ. ठीक है, आप क्या एग्जीक्यूट कर रहे हो, आपका क्या न्याय है, क्या विधि है, क्या विधान है या क्या लॉ है, उसको आप कैसे एग्जीक्यूट कर रहे हो, लेकिन वो अगर पब्लिक इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं होता है या कोई भी चीज अगर पब्लिक इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग नहीं होता है तो सुप्रीम पावर दिया गया है जुडिशियरी को। इसी वजह से supreme court को यह भी कहते हैं कि ये संविधान का गार्डियन है, अभिभावक है, है ना। तो ये चीज ही के बारे में हम बात करेंगे क्योंकि हाल ही में Chandigarh के एक मेयर वाला, मतलब मेयर आपको पता ही होता है कि कोई अगर आ, आ, कोई सिटी है, कोई सिटी मेट्रो सिटी होता है ना, तो उसके जो बेसिकली जो कार्यकर्ता होते हैं उनको मेयर कहते हैं। तो वो भी एक पॉलिटिकल डिजाइंड एक आ, आ, एक डेजिग्नेशन है। उसमें जो मेयर इलेक्शन हुआ था, उस मेयर इलेक्शन में क्या हुआ, मैंने आपको पहले स्टोरी बता देनी है कि घटना क्या घटी थी, फिर हम आएंगे इसकी टेक्निकल एस्पेक्ट पे जो हमारे एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो इसमें क्या घटना घटी थी कि bjp का जो कैंडिडेट थे मनोज सोनकर उनका नाम है, उनको हार का सामना करना पड़ा और जो आ, आपके मतलब जो आम आदमी पार्टी है और उसके साथ कांग्रेस का अलायंस चल रहा था, उनके जो कैंडिडेट थे कुलदीप कुमार, उनको जीत का मौका मिला है। तो बेसिकली ये चीज जो हुआ था वो इतना आसान, जैसे मैंने आसान तरीके से बोल दिया कि ये जीत गए वो हार गया, सिचुएशन ये हुआ नहीं था। सिचुएशन ये हुआ था कि Chandigarh के जो मेयरल इलेक्शन है वो थर्टीथ जनवरी 2024 को हुआ था, जिसमें bjp के 14 काउंसिलर थे, आपके 13 काउंसिलर थे और कांग्रेस के 7 काउंसिलर थे। अब देखो यहाँ पे समझो, क्रोनोलॉजी को समझिए भैया, क्या हुआ, कुलदीप कुमार को 20 वोट की जरूरत थी जीतने के लिए। कुलदीप कुमार कौन है? जो कि आपके कैंडिडेट है, लेकिन उनको कितने वोट मिले? सिर्फ 12 वोट। समझो टोटल जो नंबर थे उसमें इनको कितने वोट मिलना था और क्या मिले, ये पहले क्लियर कर लो। जैसे कि पहले इनको मिलना था 20 वोट, लेकिन इनको मिला कितना? 12 वोट। तो आपको क्या लगेगा भाई, इसका मतलब तो एक ही हुआ कि अगर इसको 20 वोट की जरूरत है और इनको 12 वोट मिली है तो ये क्लियर क्लियर ये हार गया है, है ना, ये तो बहुत क्लियर है। और अगर आपको दूसरी तरफ बात करें जो कि मनोज सोनकर जी है, उनको मिला है कितना? 16 वोट। तो 12 वोट इनको मिली है, 16 इनको मिली है, तो जीत इनको हो गई, बात यहाँ पे खत्म हो गया।
लेकिन यहाँ पे वो ट्विस्ट बनता है। वो ट्विस्ट क्या है, जो रिटर्निंग ऑफिसर थे अनिल मशी नाम कहकर एक व्यक्ति थे, उन्होंने आठ वोट को इनवैलिड डिक्लेयर किया जो कि कुलदीप कुमार के फेवर में थे। मतलब क्या है, यहाँ पे इनके पास बारह वोट थे और इनको और आठ वोट भी मिला था जो कि इनको इनवैलिड करार दिया गया। अब तुम्हें समझ में आ ही रहा होगा कि बारह प्लस एटीन, सॉरी एट, बारह प्लस एट, ट्वेल्व प्लस एट कितना हो रहा है, बीस। तो एक्चुअल में अगर बताया जाए तो जीता कौन, ये बताओ। एग्जैक्टली you are right, जीता कुलदीप कुमार जी। लेकिन यहाँ पे जो आ, कुछ वो जो मसीह ने कहा कि उन आठ वोट पर कुछ एक्स्ट्रा मार्किंग थी, जैसे कि टिक मार्क या क्रॉस मार्क, जो कि रूल के खिलाफ था, लेकिन कुलदीप कुमार ने ये एक्सेप्ट नहीं किया। तो उन्होंने क्या किया, उन्हें supreme court के पास अपील की। अब आता है स्टोरी बदलने की स्टोरी। क्या है, supreme court के पास अपने जुरिस्डिक्शन के अंदर एक एपेलाइट जुरिस्डिक्शन भी होता है, जहां पे आप अपील कर सकते हो, वहां पे supreme court का पावर दिखाई देता है। Supreme Court ने ये जो अपील उन पे किया गया इसको बहुत सीरियसली ले लिया और एक जुडिशियल ऑफिसर को अपॉइंट किया जो कि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट से जो रजिस्ट्रार जनरल है उनके अंडर काम करता था। अब उसने supreme court को बैलेट पेपर्स, मतलब कितने वोट आए, और वीडियो रिकॉर्डिंग उनके पास पेश किया, जहां पे supreme court पूरा क्लियरली देखा और ये पाया कि अनिल मशी मसीह नाम के जो व्यक्ति, उन्होंने जो आठ वोट को डिफेंड किया था, डिफेस किया था, वो उन्होंने जानबूझकर किया था और उन्हें इनवैलिड बता दिया। अब supreme Court ने इसकी बहुत ही निंदा की और अनिल मसीह के खिलाफ प्रोसिक्यूशन ऑर्डर भी किया है। अब देखो यहां पे क्या बात होती है कि supreme Court आ, ऐसे जो कर सकता है, ठीक है, अनिल मसीह के बारे में जो भी बोला और जो भी कहा और उन्होंने बताया भी, supreme Court ने बोला भाई ये अनलॉफुली काम किया गया है, तो उसने कोर्ट के सामने झूठ बोला है, जिसके लिए वो अकाउंटेबल होना चाहिए। फिर जाके ये आठ वोट का क्लैरिफिकेशन आया और फाइनली जाके कुलदीप कुमार को बीस वोटों में देखा गया और उसको उन, उन्हें एज ए विनर डिक्लेयर किया गया। अब Supreme Court ने अनिल मसीह के जो इलेक्शन रिजल्ट है उसको क्वैश कर दिया और आ, कुलदीप कुमार को नया Chandigarh का मेयर घोषित कर दिया। ये तो हो गया पूरा स्टोरी। जैसे मैंने आपको बताया ये सिर्फ स्टोरी नहीं है, इसके अंदर हम जानेंगे कि भाई supreme Court के पास इतना पावर कैसे कि इलेक्शन कमिश्नर के अंदर या निर्वाचन के अंदर कोई सिस्टम चल रहा है, फिर जाके उसको वो कैसे डिफेंड कर सकते हैं और उसको कैसे वो निगेट कर सकते हैं, मतलब ऐसे कैसे ना कर दे सकते हैं। तो आपको बता देते हैं, यहां पे आता है the power of what, the power of article 142।
अब 142 supreme Court को इतना पावर देता है ताकि supreme Court के तरफ से कंप्लीट जस्टिस करने का उपाय मिल जाए। अब ये आर्टिकल supreme Court को एक स्पेशल पावर देता है और वो क्या है कि वो किसी भी केस में कंप्लीट जस्टिस कर सके, चाहे उसके लिए कानून में प्रोविजन हो या ना हो। समझ में आ गया? अगर आपके पास कानूनी तौर पे प्रोविजंस ना भी हो, लेकिन Supreme Court can take and interfere in this case and also give the suggestion और वर्डिक्ट ऑन that case. जैसे कि आपको अगर कुछ एग्जाम्पल की बात करें, राम जन्मभूमि केस, निर्भया केस, मणिपुर में जो डिफेक्शन केस हुआ था उसमें, ऐसे बहुत सारे केसेस है जिसमें supreme Court ने ये 142 आर्टिकल को यूज किया है। अब इसको हम जानेंगे कि ये काम कैसे करते हैं और इसका स्कोप और सिग्निफिकेंस क्या-क्या है। अब देखो आर्टिकल 120, अ, 142 का दो प्रोविजंस है। एक नंबर प्रोविजन यहाँ पे लिखा है, क्या लिखा है देख लेते हैं कि Supreme Court in the exercise of its jurisdiction may pass such decree और may make such order as is necessary for doing complete justice in any cause or matter pending before it, and any decree so passed so or order so made shall be enforceable throughout the territory of India in such manner as may be prescribed by or under any law made by Parliament and until provision in that behalf so made in such matter as the President may be by order prescribed. अब मैं तो कंफर्म हूं कि आप लोगों ने इसको आगे कर लिया होगा, साउंड बढ़ा, मतलब साउंड, साउंड तो नहीं, कर्सर को आगे कर लिया होगा। इतना, इतना टफ चीजें समझ में नहीं आया भैया, तो इसको आसान तरीके से समझते हैं। देखो इसका मतलब ये होता है कि supreme Court अपने जो जुरिस्डिक्शन है उसके अंदर किसी भी केस या मैटर में जो भी फैसला या ऑर्डर दे जो कि कंप्लीट जस्टिस के लिए जरूरी है, तो वो फैसला और ऑर्डर पूरे भारत में एनफोर्सेबल होगा, जैसे कि पार्लियामेंट या प्रेसिडेंट के ऑर्डर से प्रेस्क्राइब किया गया हो। समझ में आया? अगर कोई 142 के अंडर से कोई भी नंबर 1 अगर हम इसके क्लॉज के बारे में बात करें तो इसके थ्रू जो भी रिजल्ट आया होगा that is enforceable in all India. मतलब ये जो केस हुआ ना, ये पूरे इंडिया में ये इन्फोर्सेबल होगा। अब आर्टिकल 142 की अगर हम बात करें, ओके, आर्टिकल 142 ये भी इंग्लिश में बहुत सारी चीज लिखा है, लेकिन हम बात करेंगे किसके बारे में, इसकी सहज सरल जितना ज्यादा इसका अंडरस्टैंडिंग होए उतना ही अच्छा है। तो उसमें हम बात करते हैं बेसिकली, अगर देखना है तो आप, मैं हट जाती हूँ तो आप ना इस वीडियो को पॉज कर लेना, एक बार पढ़ लेना। और आपको तो लक्ष्मीकांत अगर आपके पास हो आपको तो पता ही चल जाएगा।
तो आपको मैं इसका मतलब बताती हूँ। इसका मतलब यह है कि पार्लियामेंट किसी भी लॉ जिसके मतलब लॉ के अगर सब्जेक्ट आता है तो उसमें पार्लियामेंट supreme court को पूरे भारत के लिए किसी भी पर्सन को अटेंडेंस सिक्योर करने के लिए, किसी भी डॉक्यूमेंट्स को डिस्कवरी या प्रोडक्शन करने के लिए, या किसी भी कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट का इन्वेस्टिगेशन या पनिशमेंट करने के लिए कोई भी ऑर्डर देने का पावर है। समझ में आया? तो Supreme Court is given the highest power through article 142 का 2, याद रहेगा। तो ये आर्टिकल supreme court के एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर देते हैं जो कि किसी भी सिचुएशन में जस्टिस के लिए जरूरी हो सकता है। मतलब देखो, ये वीडियो शेयर जरूर कर देना सबके अंदर, क्योंकि हमें बहुत टाइम लगता है भाई ये चीज हमारे साथ गलत हो गया, इसका तो कोई जवाब ही नहीं मिल रहा है, तो कुछ हो ही नहीं रहा है। तो जाके भैया आप आराम से आर्टिकल 142 के तहत supreme court से आप कुछ ना कुछ प्रावधान, कुछ ना कुछ सुझाव, कुछ ना कुछ रिजल्ट ले ही सकते हो। लेकिन इसके पीछे भी एक कॉन्स है, वो क्या है? देखो, अगर ये आर्टिकल का इस्तेमाल करना है तो आपको बहुत केयरफुल होना होगा, बहुत ही रेस्पॉन्सिबल भी होना चाहिए, क्योंकि इस कानून के जो सुप्रीमेसी और सेपरेशन ऑफ पावर है उस पे भी ये सवाल उठ सकता है। तो इसलिए supreme court ने कहा है कि ये जो आर्टिकल है सिर्फ और सिर्फ एक्सेप्शनल केसेस में ही यूज करे जब कोई और ऑप्शन ना हो। समझ में आ गया? मतलब आपके पास अगर केसेस या कोई लॉज का प्रावधान हो, आप पहले उसका यूज करें, अगर वो नहीं हो पा रहा है तो जाके आप आर्टिकल 142 को लगाने के लिए आप supreme court में आप आरजी पेश करें या अपील दायर करें, ठीक है। तो ये था इसमें का मतलब ये पूरे सिचुएशन का केस। आशा करती हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत सारे इंसाइटफुल आपको इंफॉर्मेशन मिला होगा। आशा करूंगी कि इसके रिलेटेड कोई भी एग्जामिनेशन में आकर क्वेश्चन भी आए, आप उसका जबरदस्त आंसर भी देकर आएंगे। तो आज के लिए इतना ही। आपको अगर मेरा पढ़ाना अच्छा लगा है और अगर इस वीडियो के बारे में कोई क्वेश्चन है, कोई डाउट है, कुछ भी है, तो मुझे आप डायरेक्टली यहाँ पे, जो कि मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट है, यहाँ पे आप डीएम कर सकते हो। और आखिर में ये बताऊंगी कि आपसे मैं फिर मिलूंगी नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और be a responsible citizen and जय हिंद।